Hello everyone, welcome to my channel spicy Aroma Sudha Ki Rasoi.
Winter season शुरू होने के साथ साथ हरी सब्जियों का सीज़न भी शुरू हो जाता है, जिसमें से हरी पत्तेदार सब्जियाँ भी बहुत सारी मार्केट में आनी शुरू हो जाती हैं। हरे पत्ते की सब्जियों में एक सब्जी है बथुआ। बथुआ हमारी बॉडी के लिए, हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो एक तरीके से इस रेसिपी को भी आप बथुआ के साथ कभी-कभी बना सकते हैं। तो यहाँ पर बथुआ की स्टफिंग kachori है, जिसे मैंने आटे में भी बथुआ को गूंदा है और स्टफ़ भी किया है। तो बथुआ के साग के साथ मैंने बनाई है स्टफिंग khasta kachori, बिल्कुल फूली हुई। तो कैसी बनती है बथुआ के साथ स्टफिंग khasta kachori बिल्कुल फूली हुई, सारी टिप्स और ट्रिक्स वीडियो में है। चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। बथुआ के पत्तों के साथ स्टफिंग khasta kachori बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार आलू लिए हैं, जो सीजनल ठंडियों में नए आलू आते हैं। अच्छे से वॉश करके इसे हम स्टीम करेंगे। तो आलू का जितना हाइट है उसके आधे लेवल पे हम पानी डालेंगे। ढक्कन लगा के मीडियम हाई फ्लेम पे पाँच से छः विसिल आने देंगे। उसके बाद गैस बंद कर देंगे। यहाँ पे बथुआ देख लेते हैं। ये है बथुआ। बथुआ के पत्तों को ले लिया है मैंने। अच्छे से तीन पानी आप इसे वॉश कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे वॉश कर चुकी हूँ। और बथुआ के साथ जो पतली पतली डंडियाँ होती हैं, पतली पतली स्टेम होती है, वो भी मैंने साथ में ले लिया है, क्योंकि इसे मुझे थोड़ा सा स्टीम करके ग्राइंड ही करना है। बथुआ के पत्तों को मेज़र करेंगे तो मेजरिंग कप के हिसाब से दो कप ले सकते हैं। और यहाँ के चाय के कप के बराबर मैंने एक, एक कप पानी डाला है। और इसे कुछ दस मिनट आप इसे बॉयल होने देंगे धीमी आंच पर। और यहाँ पे ये स्टीम हो चुका है, थोड़ा सा कुक हो चुका है। इसे ठंडा होने के बाद इसी पानी के साथ आप इसे ग्राइंड कर लेंगे। इसी पानी के साथ मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। और ये ग्राइंड होने के बाद third fourth cup measuring cup के हिसाब से इसकी क्वांटिटी है। यहाँ पे आटा ले लेते हैं। गेहूं का आटा लिया है, दो कप गेहूं का आटा है। और हमें इसे खस्ता बनाना है, तो खस्ता बनाने के लिए इसमें मोयन डालना है। तो मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल दो टेबल स्पून डाला है। दो से ढाई टेबल स्पून दो कप गेहूं के आटे के साथ आप डाल सकते हैं मोयन बनाने के लिए। हल्का सा नमक डालेंगे इसमें और हाफ टी स्पून से थोड़ा कम यहाँ पे अजवाइन डालेंगे। थोड़ा सा रगड़ के डालेंगे हथेली पे, इससे अच्छा फ्लेवर आता है अजवाइन का। आपको khasta kachori के लिए खस्ता का अच्छा रिजल्ट चाहिए तो आप देसी घी का यूज़ कर सकते हैं। दो कप गेहूं के आटे के साथ दो बड़े चम्मच पिघला हुआ देसी घी डालें, उससे kachori बहुत ही खस्ता बनती है। देसी घी नहीं है तो आप रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। तेल या घी के साथ आटे को अच्छे से मसलेंगे और इस तरह से बांधने पे थोड़ा सा गेहूं का आटा बध जाए और इस तरह से हल्का सा टूटने लगे तो समझिए आपका आटा मोयन के लिए तैयार है। थोड़ा थोड़ा करके आटे को हम लगा लेंगे। तो जो ग्राइंड किया था बथुआ को वो इसमें आटे में हम मिक्स करेंगे और इसी के थ्रू हम आटे को गूंद लेंगे। तो जितना मैंने ग्राइंड किया था बथुआ का पेस्ट वो पूरा लग गया था। आ, कम ज़्यादा थोड़ा सा अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो मेरा पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी, हल्का सा बोतल को रिंस करके मैंने पानी डाला था और इसे इकट्ठा कर लिया है आटे को। आटा आपका यहाँ पे ना टाइट होना चाहिए ना बहुत ज़्यादा ढीला होना चाहिए। जैसे आप नॉर्मल Roti बनाने के लिए आटा लगाते हैं उसी तरह से सॉफ्ट आटा लगाना है। अच्छे से मसल कर इसे इस तरह से टक करके आपको रख देना है हल्का सा थाली में और थोड़ा सा आटे के ऊपर हल्का सा ऑयल ग्रीस करेंगे और ढक कर आधे घंटे के लिए आप इसे रेस्ट पे रख सकते हैं साइड में। तो इसे ढक देते हैं और आधे घंटे के लिए साइड में रखते हैं। तब तक हम आलू की स्टफिंग बनाएंगे। तो आलू भी यहाँ पे स्टीम हो चुकी है। आलू को बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है कि वो मशी हो जाए और आलू को इस तरह से कट करके इसका छिलका अलग कर लेंगे। इसका छिलका हटा देने के बाद फॉर्क के थ्रू आप इसे मैश करके रख लेंगे। बस आप ये इसमें ध्यान रखें कि इसमें गुठलियाँ ना बचे, अच्छे से इसे मैश कर लें। मैश करने के बाद हम इसमें तड़का लगाने के लिए प्रोसेस पे चलते हैं। तो गैस ऑन करेंगे और एक कोई भी पैन रखेंगे, उसमें थोड़ा सा one and half tablespoon oil डालेंगे और इसमें आप तड़का लगाने के लिए सबसे पहले थोड़ा सा जीरा डालेंगे, थोड़ी सी हींग डाल सकते हैं और इसके बाद कटा हुआ बारीक लहसुन डाल देंगे। वन टेबल स्पून के बराबर बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे। लहसुन हल्का सा जैसे सौते हो जाए, यहाँ पे मैंने हींग डाल दिया है वन फोर्थ टी स्पून। बारीक चॉप किया हुआ कढ़ी पत्ता के कुछ पत्ते डाल देंगे इसमें। जैसे ही पत्ते इसमें चटक जाए, यहाँ पे हरी मिर्च डाल दी है, तो एक से दो हरी मिर्च जितना स्पाइसी आप खाते हैं उतना तड़का लगा सकते हैं। अब bathua ki recipe है तो यहाँ पे मैं आलू के स्टफिंग में भी बथुआ डाल रही हूँ, तो हाफ कप बारीक कटा हुआ बथुआ के पत्तों को मैंने इसमें ऐड कर दिया है। बथुआ के पत्ते को तब तक पकाएंगे जब तक बथुआ के पत्तों का मॉइस्चर ना ख़त्म हो जाए, क्योंकि हमें स्टफिंग करनी है तो स्टफिंग में मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। तो बथुआ के पत्ते को मैंने मॉइस्चर ख़त्म होने तक पका लिया है और नमक डाला है मैंने अभी, और इसके बाद मैश किया हुआ पोटैटो इसमें डाल दिया है, बॉयल्ड पोटैटो। और यहाँ पर अभी ऐड किया है दो से तीन टेबल स्पून बारीक कटा हुआ हरे धनिया का पत्ता। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है, गैस बंद कर दिया है मैंने। तो बहुत अच्छे से यहाँ पे बथुआ के पत्तों के साथ स्टफिंग तैयार है, जिसे आलू में मिक्स किया है। इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। तो इसे इस तरह से फैला देंगे और साइड में रख देंगे और इसे रूम टेम्परेचर पे आने देंगे। तो हमारी स्टफिंग ठंडी हो चुकी है, आटा को भी रेस्ट दिए हुए आधा घंटा हो गया है। अब हमने जो बथुआ के साथ इस आटा को तैयार किया है, इसकी इसको थोड़ा सा वापस मैंने मसल लिया है और इसके पेड़े इस तरह से निकाल लिए हैं। पेड़ों का साइज़ आप, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ये ध्यान देना है कि जितना आपने आटे का पेड़ा निकाला है उस तरह से बॉल बना के रख लेंगे और उसके बॉल के साइज़ में, गेहूँ के आटे के बॉल के साइज़ में जो स्टफिंग का बॉल है वो उसके बिल्कुल आधे साइज़ में होगा। तो इसी तरह से आपको इसमें स्टफ़ करना है तो आपकी कचौड़ी बिल्कुल फूली फूली सी बनेगी। स्टफिंग बहुत ज़्यादा भर देंगे आटे की उसमें तो कचौड़ी फूलेगी नहीं, उसे फूलने का स्पेस नहीं मिलेगा। तो कचौड़ी को आप बिल्कुल गुब्बारे की तरह फुलाना चाहते हैं तो ये ध्यान रखें, जब भी आप उसमें कुछ भी स्टफिंग करें आप आटे के बॉल के कंपेयर में स्टफिंग का बॉल उसका आधा करेंगे साइज़ में, तो इस वजह से आपकी कचौरी फटेगी भी नहीं और बिल्कुल गुब्बारे की तरह फूली हुई बनेगी। अब देख लेते हैं कि आटे की लोई में हम स्टफिंग कैसे भरेंगे। तो आप अंगूठे और फिंगर के थ्रू इस तरह से थोड़ी सी Roti को बड़ा करेंगे, नहीं तो आप बेल कर भी थोड़ा बड़ा कर सकते हैं। और इस तरह से स्टफिंग वाला बॉल इसके अंदर डालेंगे और अंदर इंसर्ट करने के बाद आटे की लोई को थोड़ा सा घुमाते हुए हम ऊपर इस तरह से खींचेंगे और उंगली और अंगूठे के बीच में इस तरह से घुमाते हुए इसे तोड़ लेंगे, एक्स्ट्रा आटे को हटा देंगे। और इस तरह से आप देख सकते हैं कि इसमें क्रैक फ्री आपका ये कचौरी वाला बॉल तैयार है जिसके अंदर स्टफ़ भी किया गया है। तो इस तरह से सारे स्टफिंग बॉल्स को आटे के अंदर भरकर हम इसे तैयार कर लेंगे और इसे इस तरह से हथेली के एंड वाले पोर्शन के थ्रू आप इसे दबा के कचौड़ी का शेप देंगे, थोड़ा सा इसे फ्लैट कर लेंगे और सेंटर से शुरू करेंगे और सेंटर से शुरू करते हुए किनारे किनारे हल्का सा प्रेस करेंगे और थोड़ी सी जो कचौरी की थिकनेस है उसे थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे, तभी आपकी कचौरी फूलेगी, बहुत पतला नहीं कर देना है। एक दूसरे तरीके से भी आप देख सकते हैं, इस तरह से आप उसको बड़ा करेंगे, आटे की लोई को स्टफ़ करेंगे फिलिंग को और इस तरह से घुमाते हुए आप उंगली और अंगूठे के बीच में एक्स्ट्रा आटा निकाल देंगे। और इस तरह से आप वीडियो के थ्रू देख सकते हैं किस तरह से मैंने घुमा के एक्स्ट्रा आटा को निकाला है। इस तरह से ये अच्छे से सील हो जाता है और इस तरह से रोल करके इसे हम बॉल तैयार कर लेंगे। और इसे फ्लैट करने के लिए आप हाथों पे हल्का सा ऑयल ग्रीस कर लें, बिल्कुल हल्का सा, जिससे ये आटा आपकी हथेली पे चिपकेगा नहीं और बिना सूखा आटा लगाए आप इसे फ्लैट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं किस तरह से मैं इसे फ्लैट कर रही हूँ। बिल्कुल सेंटर से लेते हुए किनारे किनारे इसे दबाएंगे और ये फ्लैट हो जाएगा और जो अंदर की स्टफिंग है वो भी बराबर लेयर पे अच्छे से फैल जाती है। इस तरह से आप बेलन के थ्रू भी आप इसे बेल सकते हैं। हल्का सा बेलन और चकले पे आप थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करेंगे जिससे आपको सूखा आटा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये चिपकेगा भी नहीं। तो इस तरह से सारी कचौड़ियाँ आप तैयार कर सकते हैं। फ्राई करने के लिए आप एक बार में पाँच से छः कचौड़ियाँ तैयार करके रख सकते हैं। अब देख लेते हैं कचौड़ी तलने के लिए तेल का टेम्परेचर कितना होना चाहिए। जब आप कचौड़ी बनाने जा रहे हैं तो उसे 10 मिनट पहले धीमी आंच पर तेल को गर्म कर लेंगे। तेल बिल्कुल गर्म होना नहीं चाहिए, हल्का सा गुनगुना गर्म होना चाहिए। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी बबल्स, तेज़ बबल्स नहीं आ रहे हैं।
तेल काफ़ी कम गर्म है और अभी से ही स्लो पे है फ्लेम। और जब मैंने कचौड़ी एक डाली है तो हल्का सा बबल्स आप साइड में देख रहे होंगे, तेल इतना ही गर्म होना चाहिए। kachori बनाने का तेल का टेम्परेचर इतना ही होना चाहिए, बिल्कुल ठंडा होना चाहिए, हल्की सी तेल में गर्माहट होनी चाहिए। और जब आप kachori डालेंगे तो फ्लेम शुरू से ही स्लो में होना चाहिए। अब इसे हम पाँच से छः मिनट इसे तेल पे ऐसे ही रहने देंगे। बस ये ध्यान रखें kachori आपकी तेल में डूबी रहे। पाँच से छः मिनट के बाद आप देखेंगे kachori अपने आप धीमी आंच पर ही तैर कर ये ऊपर आ जाएगी। जब ये kachori तैर कर तेल के ऊपर आ जाए तो आप फ्लेम को दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे करेंगे, जिसकी वजह से kachori में अच्छी हीट और स्टीम बनेगी और ये फूलेगी। तो दो मिनट हाई फ्लेम पे करने के बाद जब kachori फूल जाए तो आप फ्लेम को वापस धीमा कर देंगे और अच्छा सा कलर आने तक आप kachori को पलटते हुए पका लेंगे। लास्ट में kachori में जब एक अच्छा कलर आ जाए, अच्छे से पक जाए तो लास्ट में दो मिनट के लिए वापस फ्लेम को हाई करेंगे और इसमें अच्छा सा लाइट ब्राउन कलर आने देंगे और आपकी kachori तैयार है। और इस तरह से आप तेल से अलग करके आप कचौड़ियों को kitchen टॉवल पे निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी बथुआ वाली आलू स्टफिंग khasta kachori तैयार है। आप देख सकते हैं, कट करके दिखा रही हूँ। तो बिल्कुल फूली हुई khasta kachori बनी है। आलू की स्टफिंग भी बिल्कुल इवनली स्प्रेड हुई है अंदर से। और तोड़ के दिखा रही हूँ तो आपको फील हो रहा होगा कि कितनी खस्ता बनी है। इसकी आवाज़ सुन सकते हैं तोड़ते हुए, तो आवाज़ से आपको पता लग रहा होगा कितनी खस्ता बनी है ये बथुआ वाली khasta kachori. तो कभी-कभी आप बथुआ के सीज़न में इस तरह की बथुआ वाली khasta kachori बना सकते हैं breakfast के लिए या फिर इवनिंग स्नैक्स के लिए। आज की रेसिपी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलूंगी अगली वीडियो में नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें। Bye bye.